हाव रूफीक्स वान प्लस नॉट कैमरा ब्लेक स्क्रीन एंड नॉट ओपिनिंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकराज यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के दिवाइस में केमरा ब्लेक स्क्रीन एंड नॉट ओपिनिंग प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपका जो कैमरा है वह सिर्फ और सिर्फ ब्लेक हो रहा है और साधी साथ ओपे नियो पा रहा है तो कैसे आपको सॉल्फ करना है यही मैं आपको इस व फोलो करना है उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ओनलाइन पैसा कमाना चाते तो दोस्तों वीडिय पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखे अगर फिक्स होते ठीक है अगर नहीं हो कैमरा आप्षण ओपेंग कर लेना है उसके वार आपको जाना है क्लियर इस टोरेज पर क्लिक करना है और कर देना है जैसे ने चरणे मेक करना है मेक शूर सारे परमिशन इनेवल रहे उसके बाद मोबाइल को रिश्टार्ट करके चेक करके देखी अगर आपने केमरा को problem fix हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने problem fix कर सकती है इनी chance अगर इसके बार भी problem solve नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है mobile को safe mode पर reboot करके देखिए उसके लिए power button को press and hold करके रखना है power off के switch को 2 second click करके रखना है और ok कर देना है जैसे ही ok करेगा आपको यहाँ पर दिखेगा कि आपके फोन ओफ हो रहा है और जब safe mode पर आपका mobile restart हो जाएगा आपका problem भी solve हो जाएगा by any chance अगर आपका problem solve नहीं होते तो दोस्तों आपको जाना है setting उसके बाद आपको जाना है system camera और software को update कर देना है जैसी दोस्तों आपका software अपडेट होगा आपका problem भी fix हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने camera black screen and not opening problem solve कर सकते हैं तो यह था दोस्तों आपका solution उमीद करते हैं आपको वीडियो पसने होगा आज के लिए बस इतने ही thanks for watching